Hi, good morning to all. मैं doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अपने शरीर पे ऐसे क्या-क्या साइन रहते हैं या क्या-क्या निशान हो सकते हैं जिनको देख के अपन ये पता लगा सकें कि अपने शरीर में जो लिपिड लेवल है वो ज़्यादा है, यानी ट्राइग्लिसराइड लेवल अपने शरीर में ज़्यादा है और अपन उसको कंट्रोल कर सकें। ट्राइग्लिसराइड लिपिड का ही एक टाइप है जो अपने ब्लड में पाया जाता है। तो जो भी अपन खाना खाते हैं उसमें जितनी कैलोरी होती है, जितनी अपनी body को चाहिए वो यूज हो जाती है और जो भी एक्स्ट्रा कैलोरी होती है वो स्टोर हो जाती है ट्राइग्लिसराइड की फॉर्म में फैट सेल्स में। और जब अपन फास्टिंग में होते हैं, जब अपने को एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो वही फैट और ट्राइग्लिसराइड कन्वर्ट हो जाता है ग्लू-, ग्लूकोज में और एनर्जी अपने को मिल जाती है। लेकिन जब अपन बहुत ज़्यादा एक्सेस में कैलोरी लेते हैं जिसको अपन बर्न नहीं कर सकते, तो वो सारा जमा होके ट्राइग्लिसराइड बन जाता है। और जब body में ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा हो जाता है तो अपने शरीर पे कुछ निशान और कुछ मार्क्स चालू हो जाते हैं। उनको आइडेंटिफाई करके अपन इजीली पता लगा सकते हैं कि अपने शरीर में लिपिड लेवल बढ़ता जा रहा है। हाई ट्राइग्लिसराइड का ऐसा कोई वार्निंग साइन या सिम्टम नहीं होता है, तो अपनी body में यदि ये बढ़ा हुआ है तो भी अपने को कोई ऐसी दिक्कत फील नहीं होएगी। लेकिन इसका लेवल लंबे समय तक ज़्यादा रहेगा तो अपने को लॉन्ग टाइम में बहुत सारी रिस्क हो सकती हैं और बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं, जैसे एथेरोस्क्लेरोसिस कर देगा ये, heart attack है, स्ट्रोक है और इन्फ्लामेशन ऑफ पेनक्रियाज की। तो ये सारी दिक्कतें अपने जैसे जैसे काफ़ी टाइम तक cholesterol और ट्राइग्लिसराइड अपने शरीर में रहेगा तो ये रिस्क हो सकती हैं। अपनी body में जब ट्राइग्लिसराइड का लेवल हाई होता है तो उसको अपन हाइपर ट्राइग्लाइसरीडीमिया कहते हैं। इस हाई ट्राइग्लिसराइड के दो कारण हो सकते हैं। एक जो प्राइमरी कॉज रहता है, यानी जिसको फैमिलियल कॉज भी बोलते हैं या जेनेटिक कॉज भी बोलते हैं, जो less than five percent patient में रहता है। दूसरा रहता है सेकेंडरी हाइपर ट्राइग्लाइसरीडीमिया, जिसका जो कॉज रहते हैं वो सेकेंडरी कॉज रहते हैं, जो अपन डाइट से लेते हैं या फिर जिसमें जिनको शुगर है, बीपी है, हाई अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है, किडनी फेलियर है, लीवर फेलियर है, तो इन सारी कंडीशन में जो ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है तो वो जो सेकेंडरी कॉज बोलते हैं, क्योंकि इनके कारण ट्राइग्लिसराइड अपना बढ़ रहा है। तो अब अपन चार ऐसे साइंस की बात करते हैं जिनको अपन देख के इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो उनमें सबसे पहला है xanthelasma. xanthelisma का मतलब है कि अपनी जो eye हैं उनके इनर साइड है, जो नोज की तरफ है, वहाँ पे छोटे-छोटे फैट के बॉल्स बन जाती हैं और वो येलो कलर की रहती हैं। उन बॉल्स में वैसे कोई पेन नहीं होएगा, वो कोई दिक्कत नहीं करेंगी, अपनी आई साइट में भी कोई असर नहीं आएगा। लेकिन यदि वो अपने यहाँ जमा है तो अपन ये देख सकते हैं या अपन ये सोच सकते हैं कि यदि अपनी ये बनी हुई है, इसका मतलब अपने शरीर में लिपिड ट्राइग्लिसराइड लेवल हाई जा रहा है, और वो आपको देखने से ही पता चल जाता है। उसके लिए कोई अलग से कोई टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है।
दूसरा रहता है xanthoma. xanthoma क्या रहता है, अपनी जो भी body की जैसे अपने जॉइंट्स हैं, नी जॉइंट है, एल्बो जॉइंट है, अपने हैंड है, अपने फोम आर्म है, अपने फीट है, बटक है, इन जगहों पे जो लिपिड की बॉल्स बन जाती हैं, छोटी छोटी लिपिड की जो गांठें बन जाती हैं, उनको xanthoma बोलते हैं। और ये xanthoma जो येलो कलर की दिखाई देती हैं, और ये यदि अपने शरीर पे हैं तो अपन आ, सोच सकते हैं कि अपना लिपिड हाई है। तीसरी चीज़ है इसमें corneal arcus, यानी अपनी जो आंखें हैं, आंखों में जो कॉर्निया रहता है, कॉर्निया के चारों तरफ एक सर्कुलर रिंग बन जाती है, वाइट कलर की एक रिंग बन जाएगी। जो रिंग होती है ये नॉर्मली रहती है ओल्ड एज में, लेकिन यदि लेस देन फोर्टी ईयर से पहले ही है, यानी अपनी चालीस साल हुई नहीं उससे पहले अपनी ये रिंग बनी हुई है, तो उसको अपन वो इंडिकेट करती है कि अपने शरीर में लिपिड लेवल हाई आ रहा है। दूसरा एक रहता है lipidemia retinalis. Lipidemia retinalis का मतलब है जो अपनी आंख में रेटिना है उसकी जो ब्लड वेजल्स रहती हैं, जो आर्टरी और वेन रहती हैं, वो सारी हो जाएंगी वाइट कलर की। नॉर्मली दे वो नॉर्मली वो रेड कलर की रहते हैं, लेकिन हाई ट्राइग्लिसराइड के कारण वो सारी वाइट हो जाएंगी। और उनको देखने के लिए अपन फंडोस्कोपी करते हैं, आँख की जांच करते हैं, जो कि ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट यानी आँखों का डॉक्टर वो देख के बता सकता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट कॉज है वो है जनरलाइज obesity और एब्डोमेन obesity, यानी अपना जो फैट है वो बहुत सारी जमा हो रखी है, अपने पेट पे बहुत फैट जमा हो रखी है, साइड में फैट जमा हो रखी है, अपने गर्दन पे फैट रहती है। तो जो जनरलाइज अपनी obesity रहती है वो एक वो भी इंडिकेट करती है कि अपने शरीर में लिपिड बहुत ज़्यादा है, triglyceride बहुत ज़्यादा है। तो ये चार साइन हैं जिसमें xanthelisma, xanthoma और एब्डोमिनल obesity, इन तीनों को अपन इजीली देख के पता लगा सकते हैं। और जो corneal arcus है और lipidemia retinalis है वो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से पता चल जाता है। तो यदि ये साइन अपनी body में दिखाई देते हैं तो इसका मतलब अपना triglyceride हाई है। तो जब भी आपको अपने ऊपर या अपने आसपास किसी में भी यदि ऐसे साइन दिखते हैं तो आप उसको एडवाइस कर सकते हैं कि आप फिजिशियन को कंसल्ट करें, अपना लिपिड प्रोफाइल टेस्ट करवाएं। लिपिड प्रोफाइल टेस्ट में आपका यदि triglyceride लेस देन 150 आ रहा है तो मतलब नॉर्मल है। यदि 150 से 200 तक भी आ रहा है तो आप बॉर्डर लाइन में हैं। यदि मोर देन 200 है तो आप हाई रिस्क में आते हैं, और यदि आपका मोर देन 500 है तो आप वेरी हाई रिस्क में आते हैं, आपका लेवल बहुत ज़्यादा है। तो अपना टारगेट रहता है कि अपन triglyceride को लेस देन 150 रखें, और जिनको यदि कुछ अदर रिस्क फैक्टर भी हैं या जिनको अपन और यानी एक हेल्थी कंडीशन रखनी है body की, तो उनमें ये लेवल लेस देन 100 तक रखना ज़रूरी हो जाता है।
तो इसको मेंटेन करने के लिए आपको क्या करना है, क्योंकि ट्राइग्लिसराइड अपन को पता है कि ये मेनली अपनी डाइट से ही आता है, तो आपको डाइट मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। डाइट मॉडिफिकेशन के लिए आपको डाइट में जो भी फैटी आप सेचुरेटेड फैट लेते हैं, ऑयली चीज़ लेते हैं, वो सब कट करना पड़ेगा। और जो भी शुगर आप लेते हैं, एक्स्ट्रा शुगर है, एडेड शुगर है, वो कट करनी पड़ेगी। आपको रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट वगैरह नहीं लेना है, जो भी चावल है, आलू है, मैदा से बनी हुई चीज़ें वो सारी बंद करनी पड़ेंगी। इसके साथ साथ आपको प्रोटीन अच्छी मात्रा में आप प्रोटीन लें, दालें लें, फल लें, सब्जियां लें, और जो होल ग्रेन रहते हैं वो सारी चीज़ें आप ले सकते हैं। और यदि आप स्मोकिंग करते हैं तो क्विट करें, अल्कोहल है तो वो भी आप स्टॉप करें। आप यदि डायबिटीज़ है, आपको हाइपरटेंशन है, उसकी रेगुलर मेडिसिन लें और अपना जो थायराइड लेवल है, किडनी फंक्शन है, लीवर फंक्शन है, वो करवाएं और यदि उनमें कोई दिक्कत रहती है उसको मैनेज करें। और इसके साथ साथ आप डेली अपनी आधी से एक घंटा एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज इतना इंटेंसिटी से आप करें कि आपको स्वेटिंग हो, आप करते करते जैसे आपको थकान हो जाए, सांस उठने लग जाए, जब तक आप करते रहें तो इससे आपकी क्या काफ़ी कैलोरी बर्न होगी और आपका triglyceride, cholesterol, overall lipid level normal आएगा, आपका बीपी शुगर भी नॉर्मल आएगा। धन्यवाद।